हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं परागण के बारे में। आइए समझते हैं। परागकणों का परिपक्व परागकोश से निकलकर मादा पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचना परागण कहलाता है। आइए समझते हैं। देखिए, ये होता है परागकोश, ये है परागकोश। परागकोश के अंदर जो है परागण रहते हैं और ये है यहाँ पर वर्तिकाग्र, यहाँ पर ये है वर्तिकाग्र। तो परागकण का परागकोश से निकल के वर्तिकाग्र पर पहुंचना ही परागण कहलाता है। चलिए आगे देखते हैं। परागण जो है दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और पर-परागण। आज हम पढ़ने वाले हैं स्वपरागण के बारे में। जब किसी पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर उसी पुष्प के वर्तिकाग्र या उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो इस क्रिया को स्वपरागण कहते हैं। अब देखिए, लिखा है कि पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर उसी पुष्प के वर्तिकाग्र या उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं, तो इस क्रिया को कह रहे हैं ये स्वपरागण। अब समझिए, स्वपरागण दो प्रकार से होता है। पहला है स्वयुग्मन और दूसरा है सजात पुष्पी परागण। पहला है स्वयुग्मन परागण। स्वयुग्मन में कह रहे हैं कि जब परागकण किसी पुष्प से निकलकर, यहां ध्यान देने वाली बात है कि उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं, तो इस क्रिया को स्वयुग्मन कहते हैं। देखिए यहां आते हम, एक हमने यहां पर एक डायग्राम और लिया है आपके लिए अच्छी तरीके से समझने के लिए। देखिए हो क्या रहा है कि यहां पर ये एक पौधा है, इसमें एक दो तीन चार फूल हैं। अब हो क्या रहा है, ये एक फूल है, इस फूल में क्या है, जो परागकोश है, परागकोश से जो परागण निकलेंगे, जैसे ये परागकोश है, यहां से परागण निकलते हैं, वो परागकण जो निकल के उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं। तो इस प्रकार के परागण को हम कहते हैं स्वयुग्मन, यानी कि सेम पुष्प में हो रहा है। कोई पुष्प है, देखिए ये कोई पुष्प है, इस पुष्प का जो परागकोश है, परागकोश से परागण जो है, परागकण निकल के उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं। तो इस तरीके का जो परागण है वो है स्वयुग्मन परागण। देखिए ये स्वयुग्मन है। दूसरी डेफिनेशन पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है सजात पुष्पी परागण, जब किसी पुष्प के परागकण उसी पौधे के, यहां ध्यान देने वाली बात क्या है, उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो उसे सजात पुष्पी परागण कहते हैं, जैसे कि मक्का। यहां पर आप समझने वाली बात यह है, देखिए अब क्या हो रहा है, जैसे ये कोई पौधा है, इसमें एक दो तीन फूल हैं, लेकिन हो क्या रहा है, इस पुष्प का ये जो फूल है, इस पुष्प का जो परागकण है, परागकण कहाँ से निकलेगा, परागकण निकलेगा परागकोश से। तो इस पुष्प के जो परागकोश से जो परागण निकलेगा वो दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र पर जा रहा है। यहाँ क्या हो रहा था, यहाँ पुष्प एक ही है, उसी पुष्प के परागकोश से परागकण निकलेगा और उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंच जाएगा। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ दो फूल अलग अलग हैं, ये किसी फूल का ये परागकण से मतलब परागकण है जो किसी परागकोश से निकल रहा है और ये दूसरा पुष्प है इसके वर्तिकाग्र पर पहुंच रहा है। तो इस तरीके के परागण को सजात पुष्पी परागण कहते हैं। दोस्तों ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, क्योंकि डेफिनेशन में बच्चे भूल जाते हैं बार-बार, इसलिए मैंने आपको दो डायग्राम से बताया है। दोनों डायग्राम में आप अच्छे समझ सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक ही पुष्प है, स्वयुग्मन हो रहा है, यहाँ पर दो पुष्प हैं, इनमें सजात पुष्पी परागण हो रहा है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस तरीके की वीडियो और आपको आगे मिलेंगी। और दोस्तों यदि आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप हमारे ऐप Akash Lecture Online को डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत सारा कंटेंट फ्री में पढ़ सकते हैं।